हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी साइंस टीचर shweta ma'am. बच्चों क्लास टेंथ का हमारा चैप्टर चल रहा है Acid base and Salt, जिसमें आज हम स्टडी करने वाले हैं वॉशिंग सोडा के कुछ प्रॉपर्टीज और हम देखेंगे इसके यूजेस। ओके, जो कि ये हमारा इनकम्प्लीट रह गया था पिछले वीडियो में। तो बच्चों देखिए, प्रॉपर्टीज ऑफ वॉशिंग सोडा। अगर हम वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा मैंने आपको पिछले वीडियो में पढ़ाया था कि वॉशिंग सोडा का क्या मतलब होता है, ऐसा सोडा जो कि आपको क्लीनिंग में हेल्प करता हो, ठीक है, जिसे हम कपड़े धोते हैं, जिसको हम क्लीन करने के लिए, किसी भी वस्तु को क्लीन करने के लिए जिस सोडा का हम इस्तेमाल करते हैं, यानी कि हम अपने घर में जो डिटर्जेंट इस्तेमाल करते हैं उसी को बोला जाता है वॉशिंग सोडा। ये डिफरेंट डिफरेंट कंपनी की हो सकती हैं, लेकिन है वही ये क्या, वॉशिंग सोडा, ठीक है। तो वॉशिंग सोडा की प्रॉपर्टीज की बात करते हैं। पहला है फ्रेशली प्रिपेयर्ड वॉशिंग सोडा, यानी कि अभी अभी वॉशिंग सोडा बना हुआ है, मतलब फ्रेश है, अभी का बना का मतलब कि रिसेंटली बना हुआ है, ठीक है, जरूरी नहीं कि एकदम तुरंत बना करके आपको हाथ में दिया जाएगा, ठीक है। रिसेंटली जो हमारा बना होता है वॉशिंग सोडा, इसका नेचर होता है कि ये क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है, ठीक है, ये ट्रांसपेरेंट होता है, क्रिस्टलाइन सॉलिड, ठीक है, ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, और ऐसा सॉलिड जिसमें कि टेन वाटर के मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं, ten water molecule of crystallization, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल ऑफ क्रिस्टलाइजेशन पाए जाते हैं, कितने, टेन। जैसा कि आपने फॉर्मूले में देखा था पिछली बार, पिछले वीडियो में जो हमने पढ़ा था कि हमारा वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, एन ए टू, ठीक है, एन ए टू मतलब सोडियम और सी ओ थ्री मतलब carbonate, N A two C O three, ठीक है, N A two C O three ये हमारा वॉशिंग सोडा नहीं है, ओके, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं सोडा ऐश, ठीक है। ये क्लीनिंग का काम नहीं करता है, ये क्लीनिंग का काम कब करेगा, जबकि इसके अंदर आकर के, यानी कि डॉट यहाँ पर लगाइए और टेन लगाइए और यहाँ लिखिए एस टू ओ, ठीक है। तो इसका नाम क्या होता है, इसका केमिकल नेम हो गया sodium carbonate dot deca, sodium carbonate deca और एस टू ओ को बोलते हैं हाइड्रेट, ठीक है। तो केमिकल नेम इसका क्या है, सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट, मतलब क्रिस्टलाइन वाटर। ये क्या है, क्रिस्टलाइन वाटर, यानी कि इस सॉल्ट, ये जो है हमारा N A two C O three जो सॉल्ट है, ये सॉल्ट क्या करता है, जब वाटर को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, बाहर से मॉइस्चर को, एटमॉस्फेयर के मॉइस्चर को जब ये एब्जॉर्ब करता है, ठीक है ना, तो इसमें जो वाटर ऐड कराया जाता है, ठीक है, एटमॉस्फेयर के वाटर की बात नहीं करेंगे क्योंकि हम बना रहे हैं तो हम इसको वाटर देते हैं, तो जब इसको हम वाटर दे रहे हैं और ये वाटर को जब एब्जॉर्ब करता है, अपने सरफेस के ऊपर वाटर एब्जॉर्ब कर रहा है, तो ये क्या बन जाता है, N A two C O three dot N S two O, यानी कि ये हमारा क्या है, तब इसको हम कहते हैं कि जो वाटर मॉलिक्यूल है ना, जो कि N A two C O three के साथ जुड़ा हुआ है, ये क्या है, क्रिस्टलाइन वाटर है, ठीक है। तो डेका एस टू ओ जब इसके साथ जुड़ जाता है, तब ये जो कॉम्बिनेशन है, मतलब N A two C O three के साथ जो डेका एस टू ओ जुड़ गया, ये जो कॉम्बिनेशन है ये कहलाता है हमारा वॉशिंग सोडा, ठीक है। तो वॉशिंग सोडा जो कि अभी रिसेंटली बना हुआ है, मतलब फ्रेश है, वो आपको ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन सॉलिड की तरह से दिखाई देता है, ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन सॉलिड ये होता है, ओके, जिसमें कि टेन वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं। If kept open in air, यदि हम इस सॉल्ट को उठा करके एयर में रख देते हैं, ठीक है ना, हवा में रख देते हैं, the crystal of soda loss nine S two O, तो इस सोडा से नाइन एस टू ओ इसमें से निकल जाता है, ठीक है। ये मतलब N A two C O three, dot ten S two O जो है ये क्या करेगा, अपने में से नाइन एस टू ओ को निकाल दे रहा है, जैसे कि यहाँ पे बताया जा रहा है। ओके, देखिए N A two C O three dot N S two O, ये आपका हो गया क्या, washing सोडा, जो कि सॉलिड फॉर्म में है। अगर आपने इसको ओपन में एयर में रख दिया है तो ये क्या करेगा, ये अपने में से नाइन एस टू ओ के मॉलिक्यूल्स को निकाल देता है, ठीक है, उसको लॉस कर देता है। जब नाइन एस टू ओ के मॉलिक्यूल्स निकल जाएंगे तो यहाँ पर बचेगा क्या हमारा, केवल वन एस टू ओ का मॉलिक्यूल बचा हुआ है, ठीक है। और वन जो एस टू ओ का मॉलिक्यूल होता है इसको हम बोलते हैं मोनो, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मोनोहाइड्रेट हो गया। जहां पहले ये डेका हाइड्रेट था, अब ये क्या हो गया है बच्चों, अब ये मोनोहाइड्रेट में कन्वर्ट हो गया है। और ऐसा होना, ठीक है, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इफ्लोरेंसेस, ठीक है, इसको बोला जाता है बच्चों इफ्लोरेंसेस, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा what is the efflorescence of washing soda, तो इसका मतलब आपको ये चीजें यहाँ से लिख करके और यहाँ तक आपको लिखना है। If kept, if kept open in air the crystal of soda, crystal of washing soda, soda की जगह पे आप washing सोडा बोलिए, क्रिस्टल ऑफ washing सोडा, यहाँ पे वॉशिंग ऐड कर लेना बच्चों, ओके, यहाँ ऐड कर लेना, ठीक है। बेकिंग सोडा भी होता है तो हम क्रिस्टल ऑफ washing सोडा बोलेंगे। Crystal of washing soda loss nine S two O molecules of crystallization, जो हमारे क्रिस्टलाइजेशन वाटर मॉलिक्यूल हैं टेन, उसमें से नाइन ये लॉस कर देगा टू फॉर्म मोनोहाइड्रेट, और ये क्या हो जाएगा, मोनोहाइड्रेट व्हाइट पाउडर में ये कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, ये व्हाइट पाउडर में कन्वर्ट हो जाता है। इसका कलर कैसा हो जाएगा, व्हाइट हो जाएगा, व्हाइट पाउडर में ये कन्वर्ट हो जाता है, और इसी प्रोसेस को बोला जाता है इफ्लोरेंसेस ऑफ washing सोडा, ठीक है। तो छोटा सा डेफिनेशन आएगा तो आप ये कर सकते हैं और ये रिएक्शन आप दिखा सकते हैं, ओके। नेक्स्ट देखिए यूजेस। अब जो हमारा washing सोडा है इसको आप कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, for the manufacture of glass. जो ग्लास होता है ना, ग्लास, उसमें उसको बनाने में हम washing सोडा का इस्तेमाल करते हैं। कौन सा ग्लास आपने देखा होगा ना, जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्लास होते हैं ना, उन ग्लास को बनाने के लिए भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि, अ, ये बोरेक्स है, देखिए इससे क्या किया जाता है, washing सोडा से इससे कुछ सोडियम के कंपाउंड बनाए जाते हैं। चलो मैं स्टेप बाय स्टेप चलती हूँ। पहला तो दो, the for the manufacture of glass, glass के मैन्युफैक्चर में इसके, इसका इस्तेमाल होता है। दूसरा है for washing purpose in the laundries, जो लॉन्ड्रीज में जो हम कपड़े अपने देते हैं, ठीक है, वहाँ पे ड्राई वॉश होता है, वहाँ पर भी यानी कि वॉशिंग पर्पज, पर्पज में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट हो गया for the manufacture of other sodium compound. ये हमारा क्या है, ये है एक सोडियम कंपाउंड। ये कंपाउंड है जिसमें कि सोडियम प्रेजेंट है, इसको हम बोलते हैं कि ये सोडियम कंपाउंड है। तो इससे हम दूसरे भी सोडियम कंपाउंड बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि सोडियम सिलिकेट आप बना लीजिए, इसमें से सोडियम ले लीजिए और सिलिकेट बना लीजिए, है ना, उसमें आपको सिलिकेट या सिली, सिलिका ऐड करके और सिलिकेट बना लेना है, तो सोडियम सिलिकेट आप बना सकते हैं। आप सोडियम हाइड्रोक्साइड बना सकते हैं, आप बोरेक्स बना सकते हैं। और इनका इस्तेमाल, बोरेक्स जैसे है इसका इस्तेमाल किया जाता है जिस ग्लास को बनाने में, वो ग्लास जो होती है वो काफ़ी टेम्परेचर को बियर कर सकता है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, जैसे कि जो लैब में टेस्ट ट्यूब होता है, जो लैब में हम बीकर वगैरह इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, लैब में जो आप देखते हैं वो फनल इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, फनल बीकर जो इस्तेमाल करते हैं, ये सब जो होता है ये आ, क्या होता है, ये कांच के बने होते हैं, तो इसमें इसी का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे बोरेक्स का इस्तेमाल किया जाता है जो कि इसी से बनाया गया है, ठीक है ना, इसी से, इसी के आ, सोडियम से हम आ, मतलब सोडियम कंपाउंड से तैयार किया जाता है, ठीक है ना, अदर सोडियम कंपाउंड तैयार किया जा रहा है इससे ही। तो इसके अंदर क्वालिटी होती है कि ये हाई टेम्परेचर को भी टॉलरेट कर सकता है। अब आप बीकर को देखिए, बीकर को आप लैब में क्या करते हैं, उसको टेम्परेचर देते हैं, उसको गर्मी करते हैं, ठीक है, तो जो आप उसको हीट कर रहे हैं ना, तो ये क्या कर रहा है, उस टेम्परेचर को बियर कर रहा है, तो मतलब टूटेगा नहीं वो, है ना, अचानक से टूट जाए, चटक जाए, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये ग्लास क्या होता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, ओके। तो ये टेम्परेचर को सह सकता है। अब स्ट्रॉन्ग होने का मतलब ये नहीं है कि आप उसको उठा करके ज़मीन पर पटक दो और ना टूटे, ज़मीन पर पटकोगे तो वो टूट जाएगा, ठीक है, लेकिन टेम्परेचर की बात हो रही है कि आप गर्म करेंगे ना तो ऐसा नहीं होगा कि वो टेम्परेचर को लेते लेते और टेस्ट ट्यूब जो है एकदम ऐसे टूट जाए, है ना, नहीं टूटता है अगर आप टेस्ट ट्यूब आपने देखा होगा लैब में, अगर आपने इस्तेमाल किया होगा तो। तो ये इसमें इसका इस्तेमाल होता है। As a household cleaning agent, घर में जो डिटर्जेंट वगैरह इस्तेमाल होता है, जो कपड़े धोने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है ना, क्लॉथ को वॉश करने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं, उसमें भी इसका ही इस्तेमाल होता है। In paper and soap detergent industry, जो जहाँ पेपर बनता है, जहाँ पर सोप बनता है, ठीक है ना, डिटर्जेंट बनता है, ऐसी इंडस्ट्री में हम इसका इस्तेमाल करते हैं for the for the softening of water. इस पॉइंट पर बच्चों फोकस करिएगा, सिक्स वाला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, for the softening of water, water को सॉफ्ट बनाने में भी इसका इस्तेमाल होता है, वाटर को ये सॉफ्ट बना लेता है, यानी कि अगर आपने हार्ड वाटर ले लिया, देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, it also remove permanent hardness of water, ठीक है, वाटर की परमानेंट हार्डनेस है उसको भी ये खत्म करता है। इसलिए हम कहते हैं ना कि साबुन जो होता है, कपड़े धोने का अगर साबुन है, ठीक है ना, जो सोप होता है, उससे बहुत ही अच्छा होता है हमारा क्या, डिटर्जेंट, ठीक है। डिटर्जेंट का काम क्या होता है, या हम कपड़े धोने की साबुन की क्यों बात करें, हम नहाने के साबुन की भी बात करते हैं ना, तो जो सोप होता है, ठीक है, नहाने के साबुन की बात कर रहे हैं, ओके, तो जो सोप होता है वो हार्ड वाटर में आप देखेंगे कि वो काम नहीं करता है, सॉफ्ट वाटर में अच्छा काम करता है। लेकिन जो हमारा डिटर्जेंट होता है वो हार्ड वाटर में भी काम कर सकता है, अपना पूरा क्लीनिंग इफेक्ट दिखाएगा, और सॉफ्ट वाटर में भी अपना पूरा क्लीनिंग इफेक्ट दिखाता है। क्यों? क्योंकि ये वाटर को सॉफ्ट करके, हार्ड वाटर है तो उसको सॉफ्ट करके और उसमें अपना क्लीनिंग इफेक्ट दिखाता है, ठीक है। तो डिटर्जेंट जो होता है वो बेस्ट होता है, अच्छा होता है एज कंपेयर टू सोप, ठीक है ना, सोप से डिटर्जेंट हमारा अच्छा होता है, ठीक है। तो ये हमने क्या देखा बच्चों, ये हमने देखा वॉशिंग सोडा की कुछ यूजेस और हमने कुछ इसके देखे प्रॉपर्टीज, ओके। बस इतना सा ही टॉपिक ये बचा हुआ था, बाकी वॉशिंग सोडा मैंने आपको पूरा पिछले वीडियो में पढ़ा दिया था। जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा बच्चों वो होगा हमारा बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा का पूरा टॉपिक हम एक बार में ही कंप्लीट करेंगे क्योंकि बहुत बड़ा है ये नहीं।
तो इसमें हम देखेंगे कि इसका लैब मेथड क्या होता है, किस तरीके से इसको बनाते हैं, फिर इसका इंडस्ट्रियल मेथड क्या होता है, कैसे बनाएंगे, फिर इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करेंगे, केमिकल प्रॉपर्टी की बात करेंगे, फिर इसके यूजेस की बात करेंगे और साथ ही हम बात करेंगे कि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर क्या इन ये दोनों अलग अलग हैं या दोनों एक ही हैं, और अगर अलग अलग हैं तो इसमें क्या डिफरेंस है और दोनों में से किसको हमको यूज़ करना चाहिए, कौन सा हमारे लिए अच्छा है, बेकिंग सोडा अच्छा है या बेकिंग पाउडर अच्छा है, कौन सा हमको ज़्यादा फ़ायदा करेगा, ठीक है, या हमको नुकसान पहुंचा रहा है, इन सब टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। Okay, have nice day.